बच्चों, आप सभी का आपके अपने चैनल sanskritkipathshala में आज हम Class9 की वर्कशीट लेकर के आए हैं। ये Worksheet no. 5 है और डेट है 16/4/2021। हिंदी दो बैलों की कथा कहानी चल रही है हमारी। इसमें क्या करना है हमें इस वर्कशीट में, बस इतना ही काफ़ी है, फिर मैं भी जोर लगाता हूँ। इसमें ही और जो भी, ये ही और भी आया है, किसी बात पर जोर देने का काम कर रही हैं कि बस इतना ही काफ़ी है और फिर भी मैं जोर लगाता हूँ। तो भी और भी जो है वो किसी बात पर जोर देने का काम कर रही हैं। ऐसे शब्दों को हम क्या कहते हैं? ऐसे शब्दों को हम निपात कहते हैं। दो बैलों की कथा पाठ में से पांच ऐसे वाक्य छांटिए जिनमें निपात का प्रयोग हुआ हो। हमें बताना है कि दो बैलों की कथा जो है उसमें से कोई ऐसे पांच वाक्य बताने हैं जिनमें निपात का प्रयोग हुआ हो। पहला क्वेश्चन ये है। आगे क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन में क्या है कि दो बैलों की कथा जो है उसमें पाठ में जगह जगह पर मुहावरों का प्रयोग किया गया है। यहाँ कुछ मुहावरे दिए गए हैं जैसे हिम्मत हारना, टकटकी लगाना, जान से हाथ धोना, ईंट का जवाब पत्थर से देना और दांत, दांतों पसीना आना। तो इनका वाक्यों में प्रयोग करना है हमें। अगला क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। आगे ये वाला क्वेश्चन है थर्ड नंबर। इसमें क्या करना है, जो शब्द में हमें करना है कि जो शब्दांश जो है या शब्दों के अंत में जुड़कर उनके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, प्रत्यय। ये हमने पहले अपनी सिक्स सेवन्थ एट्थ क्लास में भी पढ़ा हुआ है। जैसे समाज, समाज के साथ हमने कौन सा प्रत्यय जोड़ा, एक प्रत्यय, तो ये क्या बन गया, सामाजिक। तो इस तरह से जो शब्दों के साथ में प्रत्यय को जोड़कर परिवर्तन आ जाता है, इसमें सामाजिक बन गया जैसे, तो उसे हम प्रत्यय कहते हैं। जैसे सुगंध, सुगंध के साथ शब्द के साथ में कि अंत में क्या जुड़ा है, इत जुड़ा है, तो ये क्या बन गया, सुगंधित। तो सुगंधित बन करके और ये इत जो है हमारा प्रत्यय था और इससे शब्द में परिवर्तन आ गया। पहले था सिर्फ सुगंध और उसके बाद हो गया सुगंधित। तो यहाँ पर सामाजिक शब्द में एक और सुगंधित शब्द में इत जो शब्दांश प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। दो बैलों की कथा पाठ में से किन्हीं दस शब्दों को छांटकर लिखना है जिनमें एक इत, आ, गर, दान, ना, नी प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो इसके अब आंसर स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए पहले में हमें क्या करना था, उसमें हमें ही और भी लगा करके जो निपात हैं वो हमें अपने जो हमारी स्टोरी थी दो बैलों की कथा उसमें से ढूंढ करके लिखना था। तो पहला क्या है, जैसे पहला उत्तर है हमारा कि दोनों साथ उठते और साथ ही बैठते थे। तो दोनों साथ उठते और साथ ही बैठते थे, तो इसमें ही हमारा क्या है, ये निपात है हमारा ही। तो इस तरह से हमें ये वाला क्वेश्चन करना है। जैसे सेकंड है आंसर, कभी कभी उसे भी क्रोध आ ही जाता है। तो भी क्या है इसमें, ये भी निपात है। गधे का एक छोटा भाई और भी है, तो भी क्या है, इसमें निपात है। तो इस तरह से हमें सेंटेंसेस बनाने हैं। अगला है ज़्यादा से ज़्यादा मेरी ही गर्दन पर रहे, तो ही मतलब इसमें भी निपात का प्रयोग किया गया है। से अगला है कभी कभी अड़ियल बैल भी देखने में आता है, तो इसमें भी भी क्या है हमारा निपात है। तो इस तरह से निपात लगा करके हमें ये क्वेश्चन करना था। तो इस तरह से ये सारे शब्द जो हैं किसी वाक्य पर जो है किसी उस पर वाक्य पर जोर देने के लिए निपात का प्रयोग किया जाता है। तो पहला क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है। अगला है हमारा, हमें ये कुछ मुहावरे दिए गए थे जिनका हमें सेंटेंस बनाने थे, जिनका हमें वाक्य में वाक्य बनाना था। तो पहला है जैसे हिम्मत हारना। तो किसी भी परिस्थिति में हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। तो ये हमारा पहला हो गया, हिम्मत हारना दिया हुआ था हमें। तो जैसे आजकल कोरोना चल रहा है तो ऐसी परिस्थिति में भी हमें हार नहीं माननी चाहिए। अगला है हमारा टकटकी लगाना। आजकल बच्चे कैसे बैठे हुए हैं कि कब स्कूल खुलेंगे, कब हमें बाहर जाकर खेलने के लिए मिलेगा, कब हम अपने दोस्तों से मिल पाएंगे, कब हम जाकर मूवीज़ देख पाएंगे, रेस्टोरेंट्स में खाना खा पाएंगे। तो बच्चे जो है स्कूल खुलने की उम्मीद में सरकार की ओर टकटकी लगाए हुए हैं। तो टकटकी लगाना ये हमारा हो गया दूसरा मुहावरा। अगला है हमारा जान से हाथ धोना। आजकल कोरोना के चक्कर में क्या है, पूरी दुनिया में बहुत सारी जो है मौत हो रही है, बहुत सारे लोग अपनी जान से हाथ धो रहे हैं। तो कोरोना के कारण दुनिया भर में लोग जान से हाथ धो बैठे। तो ये हो गया हमारा थर्ड नंबर। अगला आता है ईंट का जवाब पत्थर से देना। तो यह दुनिया उसी का सम्मान करती है जो ईंट का जवाब पत्थर से देना जानता है, क्योंकि अगर आप सीधे साधे रहेंगे तो आपका कोई सम्मान नहीं करेगा, और अगर आप बहुत तेज़ तरार हैं और किसी भी जवाब का अच्छे से आप जवाब दे पाते हैं तो इस तरह से ईंट का जवाब पत्थर से देना अगर आप जानते हैं तो सारी दुनिया जो है वो आपका सम्मान करेगी। आगे आता है लास्ट हमारा दांतों पसीना आना। इसमें क्या है, दांतों पसीना आना, शरारती बच्चों को संभालने में माँ को दांतों पसीना आ गया। कि शरारती बच्चे ऐसे होते हैं जो सभी को तंग करते हैं, चाहे वो टीचर हो, चाहे अपने फ्रेंड्स को हो, चाहे अपने घर में हो, कहीं भी हो, वो हर किसी को इतना परेशान करते हैं कि शरारती बच्चों को जिस तरह से संभालने में माँ को दांतों में पसीना आ गया। तो ये हमारे क्वेश्चन नंबर टू जो है हमारा मुहावरे, ये पूरे हुए। अगला क्वेश्चन करते हैं हम। अगला था हमारा कि हमें प्रत्यय बताने थे कि हमें एक प्रत्यय, ता प्रत्यय, आ प्रत्यय, इन, इनको लगा करके हमें कुछ प्रत्ययों का प्रयोग करके शब्दों, शब्द बनाने थे। शब्द हमें जो है अपनी दो बैलों की कथा जो है कहानी में से छांटने थे। तो इस तरह से हम करते हैं। तो पहला है जैसे सांकेतिक, तो इसमें कौन सा प्रत्यय लगा है? एक प्रत्यय लगा है। ये एक प्रत्यय जुड़ा है इसमें, तो ये एक प्रत्यय जुड़ करके ये हो गया सांकेतिक। आगे आता है संगठित, तो इसमें कौन सा प्रत्यय जुड़ा है? इत प्रत्यय जुड़ा है, तो संगठित हो गया। आगे आता है चलाना, तो इसमें कौन सा प्रत्यय जुड़ा है हमारा? आ प्रत्यय। आगे आता है भागा, इसमें भी कौन सा प्रत्यय जुड़ा है? आ प्रत्यय। और नादान में कौन सा प्रत्यय जुड़ा है? आन प्रत्यय। तो इस तरह से आपको शब्दों का निर्माण करना था प्रत्यय को लगाकर। आगे आता है छठा नंबर चाटनी, तो इसमें क्या है? ई प्रत्यय है इसमें। मालिक, मालिक में फिर क्या आ गया हमारा? एक प्रत्यय आ गया। और कहानी में आनी, और मारा में आ प्रत्यय है, और लास्ट हमारा है बंदा, और इसमें क्या है हमारा? आ प्रत्यय। तो यहाँ पर हमारी Worksheet no. 5 class 9 की पूरी होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिएगा और हमारे चैनल sanskritkipathshala को सब्सक्राइब करिएगा। ऐसे ही हम आपके लिए वर्कशीट्स और लाते रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।